दोस्तों, अगर आप एक ऐसी गाड़ी ढूंढ रहे हैं जहां पर आठ लाख, साढ़े आठ लाख रुपए ही आप खर्च करना चाहते हैं, लेकिन हैचबैक लेने का मूड बिल्कुल नहीं है, तो ये जो आज आप सामने अपने देख रहे हैं ना maruti fronx का बेस वेरिएंट यानी कि sigma, ये गाड़ी परफेक्ट आपके लिए ही बनी है, क्योंकि बहुत ही सही चीज़ें आपको इस गाड़ी में मिलती हैं, जो कि आगे आज मैं इस वीडियो में आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहली चीज़ तो ये गाड़ी सुर्खियों में आ गई थी जब इस गाड़ी को हमने ऑटो एक्सपो में देखा था। अभी ये डीलरशिप के ऊपर अवेलेबल होने लग गई है और सामने खड़ा हुआ ये जो वेरिएंट है ये इसका सबसे बेस वेरिएंट है लाइनअप में, यानी कि sigma, जिसका एक्स शोरूम प्राइस है सात लाख छियालीस हज़ार रुपये और ऑन रोड ये गाड़ी लगभग आपको जाएगी आठ लाख बीस हज़ार, आठ लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास। इस प्राइस टैग के साथ अगर आपका हैचबैक लेने का मूड नहीं है तो अब आपके लिए कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, क्योंकि इस लाइनअप में इस प्राइस टैग के साथ एक बहुत ही परफेक्ट ऑप्शन आज आपके सामने खड़ा है। इस गाड़ी की खासियत यह है कि ये गाड़ी क्रॉसओवर है, लेकिन डिज़ाइन एलिमेंट आपको कॉम्पैक्ट एसयूवी वाली फील देते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस 190 mm की है, जो कि बहुत प्रैक्टिकल है। 308 लीटर का बूट स्पेस आपको मिल जाता है। कैबिन में जो स्पेस है यानी सिटिंग जो है, मैनेजमेंट जो स्पेस का किया गया है वो काफ़ी शानदार है। और एक बार आप गाड़ी का लुक जो देखिए, लुक जो है ना गाड़ी का सामने से आप देखो, कहीं से आपको लगता है कि एक हैचबैक है या फिर एक क्रॉसओवर है, प्रॉपर एक कॉम्पैक्ट एसयूवी वाली जो फील होती है ना वो डेफिनेटली आपको देती है। इस गाड़ी को देखते ही baleno, grand vitara दोनों की याद आपको आ जाती है, क्योंकि वही कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर दिखेंगी। क्या-क्या मिलता है base model में आपके पास यहाँ पर क्या-क्या है, मैं आपको सब कुछ डिटेल से बताता हूँ। देखो, सबसे पहली चीज़ तो आपको यहाँ पर प्रोजेक्टर बेस हाइलोजन हेडलैम्प मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी सही चीज़ है। ऊपर आपको नॉर्मल टर्न इंडिकेटर मिलेगा और एक यहाँ पर पार्किंग लाइट जो है साइड में कॉर्नर में आपको वो दी गई है। बीच में अगर आप आएंगे तो डेफिनेटली ये बड़ी सी एक चौड़ी सी क्रोम की स्ट्रिप जरूर है, सुजुकी का लोगो है और Nexa की सिग्नेचर वेव स्टाइल ग्रिल जो है वो आपके पास रहेगी। नीचे आपको सिल्वर कलर की इस तरीके से स्किड प्लेट जो है वो विजिबल हो जाएगी। और ये जो आप इसके बम्पर के ऊपर ये एक्स शेप देख रहे हैं ना, प्रॉपर एक कर्व्स जो हैं जो यहाँ फेंडर के ऊपर आकर थोड़े से मिक्सअप हो जा रहे हैं, ये देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। उसके बाद ये जो क्लाइडिंग्स हैं, ये क्लाइडिंग्स यहाँ पर व्हील आर्च के ऊपर अगर आप देखेंगे थोड़ी सी स्क्वायर्ड ऑफ शेप है, जिसकी वजह से गाड़ी एक मस्कुलर प्रेजेंस अपनी देती है। ग्राउंड क्लियरेंस का आपको सही आइडिया यहाँ से लगेगा। अब आप देखो 190 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है, प्रॉपर क्लाइडिंग्स आपको यहाँ पर दी गई हैं। और ये जो आप व्हील देख रहे हैं नॉर्मल स्टील व्हील हैं, आर सिक्सटीन साइज के हैं और टर्न इंडिकेटर फेंडर के ऊपर ही रहेगा, यानी ओ आर वी एम के ऊपर नहीं दिया गया। base model है, अब ये चीज़ें यहाँ पर डेफिनेटली रहने वाली है, नहीं तो ऊपर के वेरिएंट्स कौन लेगा भाई। और ये जो आप देख रहे हैं ये ब्लैकड आउट है।
यहाँ पर डोर हैंडल्स ये ब्लैकड आउट है, रूफ रेल्स जो है वो मिल जाती हैं आपको, लेकिन ये भी ब्लैकड आउट ही है। ये ऊपर के वेरिएंट्स में भी आपको ऑलमोस्ट ऐसी ही मिलेंगी। बेस वेरिएंट में ही आपको शार्क फिन एंटीना जो है वो भी मिलता है। अभी आपको अच्छे से पीछे से भी दिखाता हूँ। उसके बाद आप यहाँ पर आइए, ये गाड़ी की आप ये क्रीजेस देख रहे हैं, ये जो इसका शोल्डर है बहुत ही ज़्यादा सॉलिड सा अपीयरेंस देता है। क्वार्टर पैनल के ऊपर ये छोटा सा ग्लास एरिया है और पीछे से जब आप fronx को देखते हैं तो यहाँ से आप देखो डेफिनेटली पीछे से गाड़ी बहुत ही ज़्यादा यंग अपनी प्रेजेंस जो है वो फील करवाती है, बहुत ही प्रेजेंटेबल सा लुक है। इस गाड़ी का Wheel base baleno के बिल्कुल बराबर है, लेंथ जो है वो baleno के बराबर है, लेकिन सिर्फ अपने डिज़ाइन एलिमेंट की वजह से ये गाड़ी उससे ज़्यादा बड़ी, माचो और मस्कुलर फील होती है। और base model में ही जो आजकल ट्रेंड चल रहा है ना एलईडी पीछे कनेक्टेड टेल लैंप्स वाला, वो चीज़ आपको यहाँ पर दिख जाएगी। हालांकि ये जलता नहीं है सेंटर वाला पार्ट, सिर्फ आपको दिया गया है, लेकिन fronx की ब्रांडिंग है, कोई वेरिएंट की ब्रांडिंग नहीं की जाती। ये देखिए टर्न इंडिकेटर एलईडी में है, ये जो आप सामने देख रहे हैं ये एलईडी में ही आपके प्रॉपर जो है सेटअप यहाँ पर दिया गया है और ऑलवेज ऑन मोड में भी ये जलता हुआ काफ़ी सुंदर लगता है। पीछे बम्पर पर चार पॉइंट्स आपके पास हैं, reverse parking sensors, vertical shape के रिफ्लेक्टर्स हैं, स्किड प्लेट जो है वो आपको थोड़ी सी चौड़ी बड़ी सी जो है वो अगेन सिल्वर फिनिश के साथ दी गई है। डिफॉगर्स मिल जाते हैं, लेकिन कोई वाइपर नहीं है, कोई कैमरा नहीं है, कोई वॉशर नहीं है। स्पॉइलर के ऊपर यहाँ पर आपको एलईडी स्टॉप लैंप है, ये मैं आपसे कह रहा था कि आपको दिखाता हूँ, ये है इसका शार्क फिन एंटीना जो आपको मिल जाता है। सुजुकी का लोगो जो है वो पीछे आपको ज़रूर मिलता है। बूट स्पेस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ से अब आप देखो बूट स्पेस देखो आप गाड़ी का 308 लीटर का बूट स्पेस आपके पास है। बेस वेरिएंट है लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक बटन आपको दिया गया है, पूरा ये ट्रिम जो है वो कवर्ड है, ग्रैब हैंडल आपको यहाँ पर मिलता है, पार्सल ट्रे नहीं दी जाती है, लेकिन ये काफ़ी अच्छे से नीट तरीके से पैक्ड आपको बूट यहाँ पर मिलता है। कोई लाइट वगैरह नहीं दी गई, हुक है लेकिन इसके ऊपर लिखा नहीं गया कि आप कितने केजी तक का वेट जो है वो इस पर डाल सकते हैं, कोई कभी होल साइड में अलग से नहीं दिए गए। और नीचे आपको जो है वो यहाँ पर स्पेयर व्हील मिलेगा, ये भी नॉर्मल स्टील व्हील है और सेम साइज का है। अच्छी चीज़ ये है कि इसे अंडर साइज नहीं किया गया। 308 लीटर का बूट स्पेस आपके पास यहाँ पर है। अब एक चीज़ आप ये देख रहे हो, base model है ज़रूर, लेकिन यहाँ पर आप देखो एक दो तीन, पीछे तीनों हेडरेस्ट आपको एडजस्टेबल मिलते हैं। और ये वाली जो सीट बेल्ट है ना, ये भी आपको थ्री पॉइंटेड मिल गई है। आगे से दिखाता हूँ, सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट रेशियो भी आपको मिल गया है, जो कि और क्या चाहिए, मतलब एक बेस वेरिएंट में प्रैक्टिकल वाली सारी चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पर सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए maruti ने दे दी हैं भाई। फैब्रिक की सीटें हैं, कंट्रास्ट देखने में सुंदर लगता है, उससे रिलेटेड कोई शिकायत नहीं। ये देखो, ये दिखा रहा था तीनों हेडरेस्ट एडजस्टेबल, सारी सीट बेल्ट है थ्री पॉइंटेड, सिक्सटी फोर्टी का स्प्लिट रेशियो आपके पास है। यहाँ से आपको थोड़ा सा फोल्ड करके दिखा देता हूँ, ये देखिए, तो ये चीज़ें बहुत सही हैं। और ये जो आप बॉक्स देख रहे हैं ना, ये इसके व्हील कैप्स हैं। ये जो व्हील आपको मैंने अभी दिखाए थे कि नॉर्मल स्टील व्हील है, इसके ऊपर कैप आपको कंपनी खुद ऑफर करती है।
फिलहाल लगे नहीं हुए हैं लेकिन ऑफर करती है। पीछे कोई एसी वेंट्स वगैरह डेफिनेटली नहीं है, 12 वोल्ट का पावर सॉकेट जरूर है। यहाँ पर अपना मोबाइल वगैरह रखने के लिए आपके पास जगह जो है वो काफ़ी है, उससे रिलेटेड दिक्कत नहीं है। डोर पैड की बात करूंगा तो देखो भाई सॉफ्ट टच आपको मिलता है, बेस वेरिएंट में सॉफ्ट टच आपको यहाँ पर प्रॉपर दिया गया है, फैब्रिक है, पावर विंडो का कंट्रोल है, मार्किंग नहीं है, ये maruti की आदत है। ब्लैक कलर के साथ आपको डोर लीवर यहाँ पर मिलेगा। ये सिर्फ ग्रिल है, स्पीकर नहीं है, क्यों नहीं है वो भी दिखाता हूँ। बॉटल होल्डर है, जगह वगैरह काफ़ी है, अभी आपको बैठ के दिखा देता हूँ मैं कितनी जगह आपको वहाँ पर मिलने वाली है। पहले आप आगे आ जाइए, यहाँ पर जब आप आएंगे तो एक बार चाबी निकाल देता हूँ, नहीं तो ये बीप करता रहेगा। और अब आप देखो ऊपर ब्लैक, थोड़ा सा ब्रॉन्ज इफेक्ट यहाँ, कार्बन फिनिश यहाँ, वाइन शेड यहाँ। तो बेस वेरिएंट में ही पूरी कलाकारी maruti ने करी है कि भाई एक बायर को अच्छी फील आ जाए कि आठ सवा आठ लाख रुपए अगर मैं भर रहा हूँ तो उसे पूरे नज़ारे आए गाड़ी में बैठकर, तो वो चीज़ें यहाँ पर की गई हैं। दरवाज़ा खुलते ही आपको baleno की याद आ गई होगी, डेफिनेटली आनी भी चाहिए क्योंकि grand vitara और baleno का ही प्रॉपर मिक्सचर जो है वो सब आपको यहाँ पर एक ही बारी में झटके में दिख जाता है। डोर पैड आगे भी आपको सब सॉफ्ट टच मिलेगा, ये सब फैब्रिक में सॉफ्ट टच दिया गया है। चारों पावर विंडो के कंट्रोल, ड्राइवर साइड वाली ऑटो, सेफ्टी लॉक, मैनुअली गाड़ी को लॉक अनलॉक करने के लिए यहाँ पर भी आप देख रहे हो कॉम्बिनेशन, सारे कलर्स यूज़ किए गए हैं जो कि देखने में सॉर्टेड अच्छे लग रहे हैं। इधर बॉटल होल्डर है, अच्छा स्पेस आपके पास यहाँ पर है। अगेन स्पीकर के लिए ग्रिल है, लेकिन स्पीकर नहीं है क्योंकि इस वेरिएंट में आपको म्यूजिक सिस्टम नहीं मिलेगा। ये स्पेस जो आप देख रहे हो खाली है क्योंकि बेस वेरिएंट में आपको कंपनी म्यूजिक सिस्टम नहीं देती है। सीटें फैब्रिक की हैं लेकिन कोई हाइट एडजस्टमेंट नहीं है, लेकिन इसकी क्वालिटी और कुशनिंग से कहीं भी maruti ने कंजूसी नहीं की है, जो कि बढ़िया चीज़ है। हेडरेस्ट यहाँ पर भी आपको एडजस्टेबल जो है वो देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि अगेन बढ़िया चीज़ है। इधर अगर आप देखेंगे तो idle start and stop, headlight leveller, traction enable और डिसेबल करने के लिए। यहाँ पर नीचे आपके पास प्रॉपर डेड पैडल है, एबीसी पैडल के पास बढ़िया स्पेस है। कभी होल यहाँ पर है, टिकट रखो, क्वाइन रखो, कुछ भी आप रख लीजिए। यहाँ पर गाड़ी का हुड अगर आपने खोलना है तो वो ऑप्शन आपके पास है, फ्यूल फिलिंग लिड खोलनी है तो वो ऑप्शन आपके पास है। तो यहाँ पर भी आपको सारी चीज़ें जो है ऑलमोस्ट काफ़ी सोच समझ कर प्रैक्टिकली दी गई है। अब चलते हैं जरा कैबिन। अब आप देखो जरा base model का कैबिन। भाई साहब maruti ने आपको प्रॉपर एक अच्छी फील देने में कोई कमी नहीं छोड़ी है। थोड़ी सी यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश, यहाँ ब्रॉन्ज इफेक्ट, यहाँ पर थोड़ी सी वाइन टोन, ऊपर ब्लैक, नीचे ब्लैक, काफ़ी बढ़िया तरीके से। अब एक बार आप यहाँ डोर से देखते हुए आओ, लग रहा है base model नहीं लग रहा, लेकिन इसको देखते ही लगेगा। लेकिन डेफिनेटली आप इसे एसेसरीज में म्यूजिक सिस्टम को या फिर आप अपना आफ्टर मार्केट जो है इसे लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हैजार्ड लैम्प के लिए स्विच, बीच में अगेन ये थोड़ी सी आपको कार्बन फिनिश दे दिया। बेस वेरिएंट में ही आपको ऑटोमेटिक एसी देखने के लिए मिल जाता है। 12 वोल्ट का पावर सॉकेट यहाँ पर आपको मिलेगा और इसके अलावा कोई ऑप्शन और नहीं है आपके पास कोई फोन चार्ज करने के लिए, यही ऑप्शन है। यहाँ पर भी आपको थोड़ी थोड़ी कार्बन फिनिश जो है वो मिलेगी। स्टोरेज स्पेस है, दो कप होल्डर्स हैं, 5 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है, गियर नॉब सिंपल रखा गया है। यहाँ पर भी कोई आपको फिनिशिंग वगैरह अलग से नहीं, बिल्कुल ऑल ब्लैक है।
थोड़ा सा कभी होल यहाँ पार्किंग ब्रेक के नीचे, ये थोड़ा सा आपको जो है पार्किंग ब्रेक के यहाँ पर जो है थोड़ी सी जगह जरूर मिल जाती है। कोई आर्मरेस्ट वगैरह नहीं है, छोटे छोटे कभी होल्स आपको यहाँ पर इस तरीके से देखने के लिए मिलेंगे। ऊपर अगर आप स्विच होगे तो नॉर्मल वाइजर है, यानी कोई वैनिटी मिरर नहीं है। ये फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स आपके पास है जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। सीट बेल्ट की हाइट फिक्स्ड है, हेडरेस्ट और एडजस्टेबल है। कोई कैबिन लाइट यहाँ पर आपको नहीं दी गई, कोई सनग्लास होल्डर नहीं है। Manually adjustable day and night IRVM आपके पास जरूर है और ड्राइवर साइड में भी वाइजर प्लेन है, यानी कोई टिकट होल्डर नहीं है। स्टीयरिंग व्हील की बात करूंगा तो यहां से आप देखो फ्लैट बॉटम जरूर है, लेकिन कोई लेदर रैप नहीं है, कोई स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स नहीं है। सुजुकी का लोगो है हॉर्न पैड के ऊपर, एयरबैग को ड्राइवर साइड में एक एयरबैग, यानी टोटल दो एयरबैग आपको इस वेरिएंट में मिलेंगे। स्टीयरिंग में एडजस्टमेंट जो है वो डेफिनेटली यहाँ पर आपको टिल्ट मिल जाता है, जो कि सही है, टेलीस्कोपिक बेस में आप उम्मीद भी नहीं रखते हैं। इधर अगर आप देखेंगे तो वाइपर के स्टॉक है, इधर हेडलैम्प के कोई ऑटो हेडलैम्प का फीचर नहीं है। क्लस्टर बिल्कुल नॉर्मल है, यानी एनालॉग बेस आपके पास टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, बीच में इधर फ्यूल की गेज, इधर कूलेंट टेम्परेचर, गाड़ी क्या रेंज कवर करेगी, क्या फ्यूल इकोनॉमी दे रही है, टोटल ऑडोमीटर्स आपको यहाँ आ जाएंगे, टाइम, टेम्परेचर और ये ट्रिप ए ट्रिप बी वगैरह। लेकिन ये टॉगल यहाँ पर भाई कंटिन्यू है, maruti कितनी भी अच्छी गाड़ी बनाए ये टॉगल देती रहेगी आपको, पता नहीं कब तक, ये मेरे को भी नहीं मालूम है, लेकिन टॉगल्स हैं। अब अगर विजिबिलिटी आप देखो, ये जो सीट है ना, थोड़ा सा मेरे को अपनी ड्राइविंग पोजीशन के हिसाब से जरा एडजस्ट करना है। अब देखो विजिबिलिटी गाड़ी आपको शानदार देती है, यानी एक अच्छी विजिबिलिटी है। ए पिलर आपकी विजिबिलिटी को डिस्ट्रैक्ट नहीं करेगा। ORVMs अच्छी विजिबिलिटी आपको देते हैं। फिलहाल तो आपको घास फूस ही दिख रही होगी, गाड़ी ऐसी जगह खड़ी है, लेकिन विजिबिलिटी काफ़ी सही जो है वो आपको यहाँ पर मिलती है। डैशबोर्ड का जो लेआउट है वो भी काफ़ी सॉर्टेड सा आपको यहाँ पर फील होता है। सीट्स आपको अच्छा अंडर थाई सपोर्ट देती हैं, बॉल्स्टर सपोर्ट काफ़ी अच्छा है, तो यहाँ से सीटें आपको अच्छे से होल्ड भी करती हैं, तो उससे रिलेटेड कोई शिकायत नहीं। ले देकर ये स्टोरेज स्पेस आपके पास कैबिन में रहेगा, इसके अलावा और कोई नहीं है। दो कप होल्डर है, थोड़ा ये है, थोड़ी ये जगह है, ये जगह काफ़ी सही है। ग्लव बॉक्स यानी एक अच्छे साइज का है, ज़्यादा छोटा भी नहीं है और ज़्यादा बड़ा भी नहीं है। चलिए अब मैं आपको जरा ये बताता हूँ कि पीछे आपको कितना स्पेस मिल जाएगा। पहले यहाँ से ज़रा इग्निशन बंद कर देते हैं और चाबी निकाल लेते हैं। अब आप यहाँ पर आओ, ये चीज़ें मैंने आपको दिखा दी थी ना कि आपको पीछे मिलता क्या क्या है। चाइल्ड सेफ्टी लॉक जो है वो भी आपको यहाँ पर मिलता है, सॉफ्ट टच है। और अब बैठकर अगर मैं आपको बताऊं कि fronx में जगह कितनी है, तो भाई जगह की कमी नहीं है। देखो नी रूम अच्छा है, लेग रूम जो है वो काफ़ी अच्छा है, हम्प है, अच्छे साइज़ का है, मतलब ज़्यादा कम भी नहीं है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, लेकिन पीछे तीन लोग फिर भी आराम से बैठेंगे, कोई ऐसी शिकायत आपको जो है वो नहीं होगी। दो बड़े और एक बच्चा तो बहुत कंफर्टेबल बैठ जाएगा। यहाँ पर 12 वोल्ट का पावर सॉकेट ही आपके पास ऑप्शन है, एक आगे एक पीछे मोबाइल चार्ज करने के लिए, कोई यूएसबी वगैरह वाला कोई सिस्टम नहीं है। मोबाइल यहाँ डाल लो या नीचे डाल लो, ये दो ऑप्शन आपके पास जो है वो काफ़ी है। यही आपके पास चीज़ें हैं, बाकी मैं आपको ऑलमोस्ट पीछे ऑलरेडी पहले ही बता चुका हूँ। यहाँ पर आप देखो कैबिन लाइट यानी रीडिंग लाइट जो है वो इस तरीके से सेंटर में है, जो कि आगे और पीछे दोनों ही पैसेंजर्स के लिए कॉमन रहेगी और ये हाइलोजन बेस है। पीछे भी आपको इस तरीके से फोल्डेबल ग्रैब हैंडल्स मिलेंगे, इधर कोट हुक नहीं है लेकिन दूसरी साइड में आपको कोट हुक जो है वो जरूर मिल जाता है। ये भी काफ़ी सही चीज़ है भाई। अब आप आ जाइए ज़रा मेरे साथ गाड़ी के फ्रंट में, यानी अब हम बात करेंगे इसके इंजन की कि इंजन के मामले में आपको fronx देखो एक फ़र्क देख रहे हो, baleno का आप यहाँ से खोलते थे ना, grand vitara baleno, लेकिन ये थोड़ा सा सिस्टम जो है वो आपको अलग सा दे दिया गया है और हुड में एक डिसेंट सा वेट आपको फील होगा। और यहाँ पर प्रॉपर इंसुलेशन दी गई है, फायरवॉल के ऊपर इंसुलेशन दी गई है, चाहे base model है लेकिन नीचे देखो प्रॉपर आपको जो है वो अंडर बॉडी में कवरिंग जो है वो भी दी गई है। अब अगर इंजन की बात करूं तो ये maruti का बहुत शानदार इंजन है, के सीरीज इंजन है, के ट्वेल्व maruti इसको कहता है, यानी 1.2 लीटर का 4 सिलेंडर पेट्रोल यूनिट जो है वो आज आपके सामने है, वही आपको fronx में मिलेगा, यही इंजन हम baleno में भी देखते हैं। एक इसमें आपके पास ऑप्शन और है, ऑप्शन क्या है, आप 1 लीटर के बूस्टर जेट यानी टर्बो इंजन के साथ भी जा सकते हैं। वो ऑप्शन आपको लेकिन सिर्फ टॉप में मिलेगा और delta plus में मिलेगा, यानी zeta में, delta plus में और अल्फा में, ये तीन वेरिएंट्स में मिलेगा। ये आपके लिए क्या जनरेट करता है, ये आपके लिए दोस्तों जनरेट करेगा 113 एनएम का टॉर्क और लगभग 89, 88.47 या फिर 50 के आसपास की पावर जो है वो ये जनरेट करता है। माइलेज तो आपको पता ही है कि maruti ठोक के क्लेम करता है और ठोक के गाड़ियां देती भी हैं, तो वही चीज़ fronx के साथ भी है। 20 के आसपास का माइलेज आपको ये गाड़ी आराम से देती है, ये इंजन इसके काबिल है, कैपेबल है। बाकी आप चलाने के ऊपर है भाई, जितना प्यार से चलाओगे उतना प्यारा माइलेज गाड़ी दे देती है। अब थोड़ा सा आपको मैं इस गाड़ी के बारे में और बताता हूँ, और ये बताना है कि इसमें आपको सेफ्टी के फीचर्स जो हैं वो स्टैंडर्ड मिलेंगे। दो एयरबैग आपको मैंने बता ही दिए थे, डिस्क आगे हैं, ड्रम पीछे हैं। नॉर्मल जो मतलब आप ये समझ लीजिए कि जो चीज़ें स्टैंडर्ड हैं जैसे A B S, E B D, वही चीज़, ब्रेक असिस्ट, ये सारी चीज़ें आपको मिलती हैं, वही चीज़ आपको fronx में यहाँ पर मिलेंगी। ये गाड़ी जो आप base model देख रहे हैं इसमें एक ही इंजन ऑप्शन मिलेगा, 1.2 नेचुरल एस्पिरेटेड। अगर आप ऊपर के वेरिएंट्स प्लान करते हैं जैसे कि delta plus, zeta या फिर अल्फा यानी टॉप वाले, तो आपके पास दो ऑप्शन होंगे। एक 1.2 लीटर का आपको zeta plus में मिल जाएगा, उसके बाद 1 लीटर का ही इंजन मिलेगा जो कि बूस्टर जेट है। अगर आप 1.2 लेते हैं तो इसमें आपको AGS मिलेगा। AGS यानी AMT जो इनका गियर बॉक्स है, ऑटोमेटिक के तौर पर अगर आप लेना चाहें तो 5 स्पीड मैनुअल। और अगर आप बूस्टर जेट लेते हैं यानी आप टर्बो इंजन वाली अगर fronx लेते हैं तो आपको उसमें 5 स्पीड मैनुअल भी मिलेगा और 6 स्पीड ऑटोमेटिक भी मिल जाएगा। ऑप्शन आपके पास बतेरे हैं, maruti ने सही तरीके से इस गाड़ी को प्लांट किया है। समझने की बात है और समझ आने की बात है। गाड़ी जिस प्राइस टैग के साथ आती है उसके हिसाब से काफ़ी सही है। बाकी क्रैश टेस्ट वगैरह कुछ हुआ नहीं है तो मैं आपको रेटिंग बता नहीं सकता फिलहाल, लेकिन अगर प्रैक्टिकल चीज़ों की बात करूं तो गाड़ी काफ़ी सॉर्टेड सी फील होती है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। कीमत के हिसाब से गाड़ी की कैलकुलेशन करके बताना गाड़ी कैसी लगी। सात लाख छियालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम है और आठ लाख तीस हज़ार रुपये मान लो आपकी जेब से निकलेगा अगर ऑन रोड लेते हो तो। कितनी वर्थ लग रही है बताना ज़रूर। और अगर आप zeta plus, zeta या दोनों को कंपैरिजन देखना चाहते हो तो आपके भाई ने आपकी सेवा में पहले ही वो वीडियो चैनल पर डाल दी है। यही रह गया था, इसको भी डाल दिया। टर्बो आएगी वो भी डाल दूंगा, निश्चिंत रहो, सब कुछ मिलेगा, धीरे धीरे मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। और आपको अगर कोई कंफ्यूजन हो fronx से रिलेटेड तो आप पूछ लेना, आई बटन में लिंक दे दूंगा या फिर आप सर्च कर लीजिए Bhaiyaji Gadi करके, चैनल आपके सामने आ जाएगा। रिसेंटली पोस्टेड fronx की वीडियोस हैं वो आपके सामने आ जाएंगी। उम्मीद करता हूँ गाड़ी और वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलना।
सब्सक्राइब कर लेना इस चैनल Bhaiyaji Gadi को। बहुत जल्द आपसे फिर से मिलूंगा एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।